हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Solution Hub पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं Class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है Woven words, उसकी जो सेकंड Poem है Let Me Not to the Marriage of True Minds, उसकी Explanation आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। इसके Poet हैं William Shakespeare. तो बेसिकली ये Poem जो है ये एक सोनेट है। William Shakespeare ने जो सोनेट लिखे हैं, William Shakespeare ने 154 सोनेट्स लिखे हैं, जिनमें से ये सोनेट जो है ये है sonnet number 116। टोटल 154 सोनेट्स लिखे हैं William Shakespeare ने, जिसमें से 116 नंबर, अ, सोनेट है। तो William Shakespeare जो है उनका इंट्रोडक्शन पहले देख लेते हैं कि उनका बर्थ हुआ था 1564 को और उनकी डेथ हुई थी 1616 को, मतलब 1564 से लेकर 1616 तक वो जिए। और इसी बीच उन्होंने लिखे थे 154 सोनेट्स, जिसमें से ये नंबर है 116। ये वाला जो 116 सोनेट है ट्रू माइंड्स वाला, ये पब्लिश हुआ था 1609 को। इनके जो, अ, सोनेट्स हैं वो 1602 में पहली बार पब्लिश हुए थे और ये वाला जो सोनेट है ये 1609 में पब्लिश हुआ। तो चलिए बढ़ते हैं अब आगे Poem की तरफ। तो सोनेट की बात कर रहे थे हम। सोनेट क्या होता है? सोनेट होती है 14 लाइंस की Poem, जिसमें चार चार का ग्रुप बनता है। पहले चार लाइंस आती हैं, फिर चार लाइंस आती हैं, फिर चार लाइंस आती हैं और फिर लास्ट में दो लाइंस आती हैं। मतलब टोटल 14 लाइंस का एक ग्रुप होता है, जिसमें से लास्ट की टू लाइंस जो होती हैं वो क्या होते हैं? कपलेट्स होते हैं। कपलेट्स जिसे आप हिंदी में पढ़ते हैं दोहा, आपने सुना होगा दोहा, दो लाइनों का जो मेल होता है, दो लाइनों से मिलकर जो एक राग बनती है, पोइट, अ, पोइट्री बनती है, वो क्या होता है? दोहा, उसे हम कपलेट बोलते हैं English में। तो चलिए अब Poem की तरफ बढ़ते हैं। पहली लाइन आती है let me not to the marriage of true minds admit impediments. जैसे मैंने आपको बताया चार चार लाइंस का ग्रुप है, तो पहले ये वाली चार लाइंस आएंगी। So let me not to the marriage of true minds admit impediments. तो यहाँ पर पहले मीनिंग देख लेते हैं। एडमिट का क्या मीनिंग होता है? एक्सेप्ट करना किसी भी चीज़ को या मानना। और इम्पेडिमेंट्स का मतलब होता है प्रॉब्लम्स, बाधाएं या हर्डल्स भी कह सकते हैं हम इसे। तो Poet यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं that let me not admit impediments. इस पार्ट को हम अभी इस लाइन के बाद करेंगे। Let me not admit impediments, यानी कि मुझे बाधाएं नहीं खड़ी करनी चाहिए या मैं बाधाएं नहीं खड़ना, खड़ी करना चाहता हूँ to the marriage of true minds. अब ट्रू माइंड्स का यहाँ पर मीनिंग है ट्रू लव। ये जो पूरी Poem है ये लव पर बेस्ड है, यानी कि इसमें पूरे जो शेक्सपियर हैं लव के बारे में बात करेंगे कि जो सच्चा प्यार है उसके बीच में मैं बाधाएं नहीं खड़ी करना चाहता हूँ, या सच्चे प्यार के रास्ते में। मैरिज का यहाँ पर मीनिंग है वे, रास्ता।
तो यानी कि सच्चे प्यार के रास्ते में मैं किसी भी तरह की बाधा नहीं खड़ी करना चाहता हूँ। ये शेक्सपियर फर्स्ट लाइन में कहना चाह रहे हैं, let me not admit impediments to the marriage of true minds, यानी कि सच्चे प्यार के रास्ते में कोई भी बाधा मैं खड़ी नहीं करना चाहता हूँ या मुझे मत खड़ी करने दो। अब आगे क्या कहते हैं, love is not love which alters when it alternation, uh, alteration finds और bends with the remover to remove. अब आगे बताते हैं कि प्यार जो है वो प्यार नहीं है, यानी कि सच्चा प्यार प्यार नहीं है। Which alters when it alteration finds, यानी कि जब परिवर्तन का समय हो, अल्टर क्या होता है परिवर्तित, और अल्टरेशन है परिवर्तन का मौका कह सकते हैं हम इसे, कि यानी कि जब इसे बदलने की ज़रूरत पड़े तब ये बदल जाए तो ये सच्चा प्यार नहीं है, यानी कि प्यार प्यार नहीं रहता जब इसे कोई भी मौका मिल जाए बदलने का। मान लीजिए आज आप किसी से प्यार करते हैं और वो अमीर है और कल को वो गरीब हो जाए तो आप उसे छोड़ देते हैं, तो वो प्यार नहीं है। मतलब आप समय के साथ बदल रहे हैं प्यार में, तो वो आपका प्यार सच्चा नहीं है। और bends with the remover to bend, to remove, या फिर बैंड यानी कि झुकना कह सकते हैं, बैंड्स को हाइड करना भी कह सकते हैं इस पोएम के अकॉर्डिंगली, यानी कि या फिर किसी भी, किसी भी रुकावट की वजह से, रिमूवर यानी कि रुकावट कह सकते हैं यहाँ पर, कि किसी भी रुकावट, कोई भी बाधा खड़ी होती है, उस बाधा की वजह से अगर आपका प्यार झुकता है तो वो भी आपका प्यार सच्चा नहीं है। तो पहली चार लाइंस में यही कहना चाह रहा है पोइट कि मुझे कोई भी बाधा जो है वो खड़ी मत करने दो सच्चे प्यार के रास्ते के बीच में। और सच्चा प्यार प्यार नहीं है अगर वो किसी भी परिवर्तन की वजह से बदल जाता है या फिर किसी भी बाधा की वजह से झुक जाता है, तो वो प्यार नहीं है। अब नेक्स्ट फोर लाइंस में क्या कहते हैं, नेक्स्ट फोर लाइंस क्या रहेंगी, ओ no it is an ever fixed mark that looks o'er tempests and is never shaken, it is the star to every wandering bark whose worth's unknown although his height be taken. So oh no it is an ever fixed mark. अब पोइट आगे बात कर रहे हैं यहाँ पर, इन दो लाइंस में पोइट जो है कंपेराइज कर रहा है। एक जो लाइट लैंप होता है, अ, चलो आगे ही बताएंगे आपको, पहले इसी का एक्सप्लेनेशन बताते हैं। यहाँ पर ये ट्रू लव की ही बात कर रहा है कि ये जो ट्रू लव है ये क्या एवर फिक्स्ड मार्क है, यानी कि कभी भी ना बदलने वाली चीज़ है। That looks on tempests and is never shaken. अब टेम्पेस्टिस का क्या मतलब होता है, स्टॉर्म, स्टॉर्म कह सकते हैं या फिर तूफान जो हम हिंदी में कहते हैं इसे, कि ये क्या है जो तूफान की तरफ भी देखता है और कभी भी मतलब तूफान में भी अडिग बना रहता है, बिना हिले डुले इधर उधर अडिग बना रहता है, वही सच्चा प्यार है। It is the star to every wandering bark. अब यहाँ पर बात किसकी हो रही है, इस लाइन से बात होती है एक लाइटनिंग लैंप होता है जो आपका लाइट हाउस जिसे आप बोलते हैं।
लाइट हाउस आपने सुना होगा। लाइट हाउस क्या होता है, जिसमें मान लीजिए ये एक बड़ा सा पोल है और इसके चारों तरफ, इस तरफ भी, इस तरफ भी, फ्रंट साइड भी और बैक साइड भी, चारों साइड लाइट लगी होती है। और ये क्या है, जो वेसल्स होते हैं, समुद्री जहाज़ होते हैं, उनको रास्ता दिखाते हैं, क्योंकि इसकी जो डायरेक्शन है इन पोल्स की, लाइन लाइट हाउस की, ये हमेशा नॉर्थ की तरफ रहती है। तो उसी से कंपैरिजन कर रहा है यहाँ पर poet that it is the star to every wandering bark, कि ये क्या है, ध्रुव तारा है हर एक भटके हुए जहाज के लिए। बार्क यहाँ पर वेसल है, समुद्री जहाज की बात की जा रही है वाक से, वांडरिंग बार्क से, यानी कि लोस्ट शिप, यानी कि गुमा हुआ जहाज़, कि ये हर गुमे हुए जहाज़ के लिए क्या है, तारा है या फिर क्या है, एक लाइट हाउस है जिसकी, जिससे कि हमें डायरेक्शन मिल रही है। जैसे लाइट हाउस की हमेशा डायरेक्शन नॉर्थ की तरफ रहती है, उसी तरह जो ध्रुव तारा है उसकी भी डायरेक्शन जो है नॉर्थ की तरफ रहती है, तो जिससे ये जहाज़ को डायरेक्शन दे पाता है। हुज वर्ड्स अननोन, अब यहाँ पर फिर से प्यार की बात हो रही है कि जिसकी कीमत क्या है, कभी भी नहीं लगाई जा सकती, यानी कि आप प्यार की कभी भी कीमत नहीं लगा सकते। Although his height be taken, लेकिन या फिर भी इसकी जो हाइट है, यानी कि इसकी जो ऊंचाइयां हैं, प्यार की ऊंचाइयों को छुआ जा सकता है, लेकिन इसका कभी भी मोल नहीं लगाया जा सकता। यहाँ पर पोइट ये कहना चाह रहा है कि हम प्यार की ऊंचाइयों को तो छू सकते हैं, यानी कि अपनी लिमिट्स बता सकते हैं प्यार में, बट यहाँ पर आ, प्यार को कभी भी मापा नहीं जा सकता कि कितनी इसकी कीमत होगी। तो ये हमने चार लाइनें और पढ़ ली हैं, ये वाली चार लाइन्स। अब नेक्स्ट फोर लाइंस और उसके बाद दो लाइंस जो कपलेट बचा है इसका वो पढ़ेंगे। So love's not time's fool, तो अब पोइट क्या कह रहा है कि प्यार जो है वो समय का गुलाम नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। प्यार जो है वो कभी भी समय को देखकर नहीं चलता। Though rosy lips and cheeks within his bending sickles sickle's compass come. तो अब यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा आपके लिए, क्योंकि ये जो है यहाँ पर Metaphor यूज़ हुआ है। एक तो सिमिली यूज़ होती है जिसमें कि हम इजीली एज या लाइक वर्ड्स का यूज़ करके और कंपैरिजन फाइंड कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर कंपैरिजन कैसे बताया जा रहा है, Metaphor से बताया जा रहा है, यानी कि डीप थॉट के थ्रू बताया जा रहा है। तो यहाँ पर कंपास का एक्चुअल मीनिंग कंपास नहीं रहेगा। अब यहाँ पर बता रहे हैं कि प्यार जो है वो समय का गुलाम नहीं है, हालांकि रोजी लिप्स एंड चीक्स, यानी कि आपके जो होठ हैं और गाल हैं लाल लाल, वो क्या है, within his bending sickle's compass come, वो तो समय के चक्र के साथ परिवर्तित होते रहते हैं, बदलते रहते हैं, लेकिन प्यार कभी भी समय के साथ नहीं बदलता। तो ये डीप थॉट है यहाँ पर पोइट का कि आप चाहे आपकी कितनी भी एज हो जाए, मान लीजिए आप आज बीस साल के हैं और आपका जो कप दूसरा साथी है वो बाईस साल का है, तो आज के समय में आप अट्रैक्शन की वजह से प्यार कर रहे हैं तो वो आपका प्यार नहीं है। अगर आपका प्यार बीस साल और बाईस साल की उम्र में है और वही प्यार फिफ्टी फोर और फिफ्टी सिक्स की भी एज में रहता है, तभी वो आपका सच्चा प्यार है, अदरवाइज़ वो सिर्फ क्या है, अट्रैक्शन है। यानी कि आपका जैसे जैसे बुढ़ापा आ रहा है वैसे वैसे रोजी लिप्स और चीक्स तो है क्या है, समय के चक्र के साथ जाते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, लेकिन प्यार जो है वो कभी भी कम नहीं होता। सच्चे प्यार कभी भी समय का गुलाम नहीं रहता। हालांकि हमारा जो फिजिकली जो बॉडी है वो समय की गुलाम ज़रूर रहती है। Love alters not his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. Okay, तो यहाँ पर पोइट बता रहा है कि प्यार जो है वो ना ही हफ्तों के लिए है ना ही घंटों के लिए होता है, यानी कि प्यार जो है वो हफ्ते या घंटे के अंदर अंदर चेंज नहीं होता, अल्टर नहीं होता। But bears it out when to even to the edge of doom, लेकिन ये क्या है, ये हमेशा ही अडिग रहता है, टिका रहता है। बियर्स यानी कि टिका रहना। तो यहाँ पर पोइट क्या बता रहा है कि प्यार जो है वो हफ्तों के लिए या घंटों के लिए नहीं रहता है, ये हमेशा टिका रहता है। Edge of doom, edge of doom यहाँ पर एक फ्रेज यूज़ हुई है जिसका एक्चुअल मीनिंग होता है कयामत तक, यानी कि till the end of your body, या फिर डेथ कह सकते हैं, till the end of death, यानी कि आपके जो अंत है, नष्ट है, तब तक रहे, टिका रहे, वही आपका सच्चा प्यार है। यहाँ पर पोइट ये कह रहा है। और लास्ट की दो लाइंस जो हमारे कपलेट है, दो है, उसमें क्या आप कह रहे हैं poet, it is if this be error and upon me proved, I never writ nor no man ever ever loved. Okay, तो पोइट यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि अगर जो मैंने अभी अभी ऊपर बताया है, जितना भी कुछ बताया है, उसमें कोई भी गलती है, कोई भी एरर है, एंड अपॉन मी प्रूव्ड, और आप उस गलती को प्रूव कर देते हो, यानी कि उसे साबित कर देते हो कि मैं गलत हूँ, सो I never writ, तो मैं कभी भी नहीं लिखूंगा, यानी कि आज के बाद मैं लिखना बंद कर दूंगा। Nor no man ever loved, और अगर जो मैंने कहा है वो गलत है तो कभी किसी भी व्यक्ति ने सच्चा प्यार नहीं किया या प्यार नहीं किया। तो यहाँ पर पोइट लास्ट लास्ट की टू लाइंस में यही बता रहा है कि अगर ऊपर कोई गलती है मैंने जो लिखा है और अगर आप उसे प्रूव कर देते हैं तो ना ही आज के बाद मैं लिखूंगा और ना ही आज तक किसी ने कोई प्यार किया है। तो पोएम के अंदर यही था। अब पोएम की आपको जो Rhyming scheme है वो बता देते हैं पहले, उसके बाद जो पोइट का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है नीचे वो पढ़ लेंगे। तो डिस्क्रिप्शन पढ़ लेंगे। चलिए पहले ये बता देता हूँ। इसमें चार चार लाइन आपको, तो फर्स्ट चार लाइंस, फिर नेक्स्ट फोर लाइंस का है जो, और उसके बाद की नेक्स्ट फोर लाइंस। इसकी जो Rhyming scheme है वो ए बी ए बी है पूरी पोएम के अंदर, और लास्ट की टू लाइंस की ए ए है। तो Rhyming scheme मैंने आपको बताया था कैसे चेक करते हैं, और दोबारा देख लीजिए। जैसे यहाँ पर फर्स्ट लाइन, फिर थर्ड लाइन और फिर सेकंड और फोर्थ का चेक कीजिएगा। तो फर्स्ट लाइन है माइंड्स और सेकंड में है फाइंड्स, तो ये दोनों जो है राइमिंग वर्ड है, एक दूसरे से राइम करते हुए हैं। तो माइंड्स और फाइंड्स ये दोनों एक दूसरे से राइम कर रहे हैं, तो इसको अपने दे देते हैं ए और ए। अब लव और रिमूव, व व लास्ट में वी वी आ रहा है, दोनों की राइमिंग सेम आ रही है लास्ट में, तो इसको बी बी दे देते हैं। Rhyming scheme इस तरह से निकाली जाती है, आप लास्ट के जो वर्ड्स हैं उन्हें चेक करते हैं। तो पहले पैराग्राफ की पहले फोर लाइंस की हमें हमारी Rhyming scheme क्या है, ए बी ए बी। उसी तरह नेक्स्ट फोर लाइंस की देखिए, मार्क बार्क शेकन टेकन, तो मार्क को ए दिया और बार्क को ए दिया, फिर शेकन को बी दिया और टेकन को बी दिया, तो इसकी भी क्या हुई, ए बी ए बी। अब नेक्स्ट फोर लाइंस की दे, देख लेते हैं, चीक्स वीक्स कम डूम, तो कम में म आ रहा है लास्ट में और डूम में भी म आ रहा है लास्ट में, तो इस इस तरह से निकलेगी इसकी ए और इसकी भी ए और इस सेकंड और फोर्थ की बी बी, तो इसकी Rhyming scheme है ए बी ए बी। और लास्ट की टू लाइंस की देख लीजिए, प्रूव्ड और लव्ड, यहाँ पर लास्ट में डी डी आ रहा है और राइमिंग लास्ट में सेम आ रही है, तो इसकी सेम रहेगी ए ए। तो हमारी Rhyming scheme पूरी पोएम के अंदर क्या रही है, A B A B A B A B A B A B और फिर ए ए। तो ये पूरी फोर्टीन लाइंस की जो Rhyming scheme रही है। अब चलिए अबाउट द पोइट पढ़ लिया जाए तो William Shakespeare 1564 टू 1616, जैसे कि आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया था, William Shakespeare जिनका जन्म हुआ था 1564 को, डाई डेथ कब हुई थी 1616 में। Was one of the greatest poets and dramatist of the English language. तो ये English लैंग्वेज के लिए लिखते थे पोएम्स और ड्रामास, और ये काफ़ी ज़्यादा बड़े पोइट और ड्रामेटिस्ट थे। अब इनका जन्म कहाँ हुआ था? Born at Stratford on Avon England. अब इनका जन्म कहाँ हुआ था? Strat Stratford on Avon England के अंदर। He went to London where his reputation as a dramatist and poet was established. अब ये उसके बाद लंदन चले गए थे और लंदन में इन इन्हें आ, मतलब एक ब्रेक मिला, अच्छा सा ब्रेक कैसे मिला, यानी कि अपने जो पोइट लाइफ पोइटिक लाइफ है या ड्रामेटिस्ट लाइफ है उसमें इन्हें काफ़ी ज़्यादा एप्रिसिएशन मिला, रेप्यूटेशन मिली। His sonnets 154 in number. Sonnets जो है बेसिकली शेक्सपियर के ही हैं और 154 लिखे थे इन्होंने sonnets, probably written between 1593 and 1598, यानी कि इन पाँच छः सालों के अंदर ही इन्होंने जो सोनेट्स हैं लिखे हैं सारे 1593 से लेकर 1598 के अंदर। और ये पब्लिश कब हुए थे? 1602 को, मतलब पब्लिश होना स्टार्ट हो गए थे इस टाइम में। The above sonnet is sonnet number 116। और जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो ये जो सोनेट जो हम पढ़ रहे हैं अभी, इसका नंबर क्या है? 116, in which we have a depiction of true love. और इसमें क्या बताया गया है? पूरे के पूरा ट्रू लव के बारे में बताया गया है। His voluminous work includes twenty, uh, thirty seven plays and two narrative poems. और इनके जो शानदार वर्क हैं, काम है, उनमें 37 प्लेज भी आते हैं और 2 नैरेटिव पोएम्स भी आती हैं। तो ये 154 सोनेट्स में से 116 नंबर सोनेट है, ये आपको ध्यान रखना है। और पब्लिश हुआ था 1609 को। और काफ़ी ज़्यादा अच्छे पोइट थे ये William Shakespeare. इनके बर्थ कब हुआ था? 1564 और डेथ कब हुई थी? 1616 में। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पोएम के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।